नमस्कार, स्वागत है आपका prime tv पर। श्वेता के साथ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम Health mantra. जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार हम लोग एक नए टॉपिक पे बात करते हैं, कोई ना कोई ऐसा सेगमेंट पे बात करते हैं जिससे संबंधित हमारे साथ डॉक्टर मौजूद होते हैं। आज ऐसे ही हम डेंगू पे बात करने वाले हैं, जिसके लिए आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर S.P. Maurya, जो कि एसकेडी हॉस्पिटल से हैं और एक फिजिशियन है, जिनसे आज हम डेंगू के बारे में बात करने वाले हैं। तो आइए सीधे रुख करते हैं डॉक्टर S.P. Maurya की तरफ, जिनसे जानेंगे कि डेंगू से हम कैसे बच सकते हैं, कैसे निजात पा सकते हैं। सर, आपका हमारे Health mantra शो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
सर, हम लोग हर बार अपने Health mantra शो में एक नए टॉपिक पे बात करते हैं जिससे संबंधित लोगों को जानकारी मिलती है। तो एक बहुत ही अच्छा एक सेगमेंट है, आज हम डेंगू पे बात करने वाले हैं। आज आपसे जानेंगे कि डेंगू होता क्या है और किस तरीके से क्या कारण होते हैं और किस तरीके से हम बच सकते हैं। तो सर, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि डेंगू के बारे में आप बताएं कि डेंगू सबसे पहले होता क्या है, क्योंकि कुछ लोगों को रीज़न नहीं, डिफरेंस नहीं पता पड़, पड़ पाता है कि डेंगू और आम एक बुखार में क्या चीज़ फ़र्क होती है।
जी, डेंगू एक वायरस के द्वारा फैलने वाली डिजीज़ है, जो कि एक वायरस जिसका कारण होता है। और इसमें नॉर्मल जो दूसरे बुखार की तरह से ही बुखार आता है, लेकिन कुछ डिफरेंट के साथ में होता है कि इसके सिम्टम जो होते हैं वो थोड़े ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, जिससे बॉडी एक काफ़ी ज़्यादा होता है, शरीर में दर्द जिसको हम कहते हैं, सिर दर्द के साथ में पेट दर्द वगैरह भी कुछ लोगों को होता है, पैरों में दर्द ये ज़्यादा कॉमन है। और दर्द इतना ज़्यादा होता है कि इसको हम एक ब्रेक बोन फीवर भी कहते हैं।
जी अच्छा डॉक्टर, ये जो डेंगू फैल फैलने का एक होता है कि किस तरीके से फैलता है ये लोगों में?
जी, डेंगू एक मॉस्किटो के द्वारा फैलने वाली डिजीज़ है, जो कि मॉस्किटो जब किसी ह्यूमन बीइंग को या किसी इंसान को बाइट करता है तो वो वायरस उसके ब्लड में छोड़ देता है, जो कि धीरे धीरे स्प्रेड करके और फिर एक डिजीज़ क्रिएट कर लेता है उस पर।
सर, जैसा आपने अभी बताया कि डेंगू मच्छर के काटने से फैलता है, लोग कई बार ऐसा भी बोलते हैं जो मच्छरों के काटने की बात है उसमें डिफ्रेंशिएट भी किया जाता है कि जो दिन में मच्छर काटते हैं वो वाले मच्छर जो होते हैं वो डेंगू के होते हैं और जो रात में काटते हैं वो डेंगू के नहीं होते। ये क्या ऐसा है?
नहीं, ऐसा नहीं है। ये डेंगू का जो मस्कीटो है, मच्छर है, वो दिन और रात दोनों में ही काटता है, लेकिन क्योंकि दिन में वो मच्छर एक्टिव रहता है तो इसलिए उसके लिए एक अलग से कहते हैं कि दिन में काटता है, लेकिन मच्छर दो, जो एडीज़ मच्छर है वो दिन में भी काट सकता है, रात में भी काट सकता है।
जी, हम इस पे लक्षणों पे बात करना चाहेंगे कि सर लक्षण के लिए आप हमें बताएं कि डेंगू के लक्षण को हम कैसे पहचान सकते हैं, किस तरीके से जज कर सकते हैं कि ये मतलब ये क्या लक्षण होते हैं डेंगू के?
डेंगू के जो मुख्य लक्षण है उसमें बुखार आना ही है और शरीर में काफ़ी तेज़ दर्द का होना, इसके साथ में मरीज़ को काफ़ी वीकनेस लगती है। दूसरे फ्लू के जैसे सिम्टम्स मरीज़ को हो सकते हैं डेंगू के मरीज़ में। तो ये लक्षण है जो कि हम डेंगू प्रिडिक्ट करते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि डेंगू अक्सर फैला हुआ होता है, तो जब एक एरिया में डेंगू फैल जाता है तो उस समय पे जब इस तरह बुखार या दूसरी चीज़ों के जो शरीर के दर्द के और ये लक्षण सामने आते हैं तो फिर डेंगू को सस्पेक्ट किया जाता है। बाकी डेंगू का जो शरीर में दर्द और पैरों में दर्द वो इतना ज़्यादा तेज़ होता है कि जिसको हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है, क्योंकि उसमें दर्द बहुत ज़्यादा होता है दूसरे सामान्य बुखार के अपेक्षा।
जी, आपने जैसे अभी बोला कि बॉडी में पेन बहुत ज़्यादा होता है और सर दर्द वगैरह, तो ये आजकल कोरोना के लिए भी ये वाले सिम्टम्स तो कोरोना में भी है, तो कोरोना और डेंगू को अगर हम दोनों को डिफरेंस, मतलब उन दोनों में क्या चीज़ डिफरेंस रहेगा फिर?
जी। देखिए, कोरोना में फ्लू लाइक सिम्टम्स ज़्यादा होते हैं और कोरोना में जो सिम्टम्स होते हैं वो जो हमारे फेफड़ों से संबंधित सिम्टम्स होते हैं वो ज़्यादा डोमिनेट करते हैं, जैसे कि खांसी आना, सांस फूलना और जुकाम की सीवियरिटी ज़्यादा रहेगी। बुखार उस सब में कॉमन है, बुखार काफ़ी सारी बीमारियों में होता है। तो कोरोना से अगर हमें डिफ्रेंशिएट करना है मेन मुख्य तौर पर तो वो यही है कि हम अगर सांस फूलने के साथ में जुकाम ज़्यादा है, खांसी है, तो वो कोरोना की तरफ ज़्यादा उसमें ध्यान दिया जाएगा। अदरवाइज़ जो है वो नॉर्मल, जैसे कि आजकल लखनऊ में या उत्तर प्रदेश में भी डेंगू का कहर है तो डेंगू सस्पेक्ट हम कर सकते हैं।
सर जैसे डेंगू फैलने की बात अभी हम आपसे कर रहे थे कि जिस तरीके से फैलने के लिए, तो वो आपने बोला कि मच्छरों के काटने से फैलता है, लेकिन कुछ लोगों में एक भ्रम बना रहता है जिस तरीके से कोरोना पर्सन टू पर्सन फैलता है, तो क्या डेंगू भी ऐसी पर्सन टू पर्सन फैलता है?
जी। जी नहीं, डेंगू जो है सिर्फ मच्छरों के काटने से ही फैलता है। जब मच्छर आपको काटेगा तभी डेंगू फैलेगा, जबकि कोरोना में जो है रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के द्वारा, सांस के द्वारा फैलता है।
जी। जी।
और दूसरा कोरोना क्योंकि एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि हम एक दूसरे से टच करते हैं या क्लोज कांटेक्ट में आते हैं, तो कोरोना उससे हो सकता है।
जी।
लेकिन डेंगू में इस तरह का नहीं है कि आप किसी डेंगू वाले मरीज़ के साथ बैठे हैं, उसको टच कर रहे हैं, उसकी केयर कर रहे हैं तो आपको डेंगू हो जाएगा।
जी।
आपको डेंगू तब तक नहीं होगा जब तक कि डेंगू वाला मच्छर आपको काटे ना।
बाकी सर ये है कि हम अगर डेंगू का पता लगाने के लिए जाते हैं, जब डॉक्टर्स के पास जाते हैं, तो किस तरीके के टेस्ट किए जाते हैं, कौन कौन से टेस्ट कराए जाते हैं डेंगू का पता लगाने के लिए?
डेंगू का पता लगाने के लिए हम ब्लड में जो रूटीन टेस्ट होते हैं वो तो हम करते ही हैं। इसके अलावा जो आजकल रैपिड कार्ड टेस्ट होते हैं जिसमें हम एंटीजन टेस्ट करते हैं, जिसको कि कार्ड में एन एस वन के नाम से लोग जानते हैं, उसमें डेंगू का हमें दूसरे से तीसरे दिन तक ही पता चल जाता है अगर डेंगू का इन्फेक्ट फीवर है।
जी। जी।
इसके अलावा तीन बुखार आने के दूसरे तीसरे दिन एंटीबॉडी शरीर में बनने लगते हैं, तो उसके लिए कार्ड एलाइजा एंटीबॉडी टेस्ट होता है, वो भी कार्ड से होता है। ये दोनों ही मेथड रैपिड हैं और इनसे जल्दी ही डायग्नोसिस डेंगू की बन जाती है।
जी, बाकी ये है कि सर डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोग अपना ही ट्रीटमेंट एक शुरू कर देते हैं, तो एक कोई एक डेडलाइन जैसे हर चीज़ की होती है कि एक डेडलाइन होती है कि उस टाइम पीरियड तक अगर आपको बहुत ज़्यादा ऐसा चीज़ फील हो रहा है तो किस टाइम पीरियड तक डॉक्टर को हर हाल में हमें दिखा लेना चाहिए?
जी बिल्कुल, डॉक डेंगू ओपीडी, देखिए डेंगू का है कि कुछ मरीजों में डेंगू एसिम्टोमेटिक होता है जिसमें कि कोई लक्षण ही नहीं होता।
जी।
कुछ मरीज जो होते हैं जो कि सिम्टोमेटिक होते हैं जिनमें कि बुखार और ये सब लक्षण आना शुरू होते हैं।
जी।
तो कई बार नॉर्मल बुखार जो होता है वो ओपीडी बेसिस पे भी मरीज ठीक हो जाता है, लेकिन जब उसको कुछ परेशानी ज़्यादा बढ़ने लगती है, जैसे कि उसको उल्टियाँ आना शुरू हो जाएं, सिर दर्द बहुत ज़्यादा हो, मरीज एक थकान सा फील करे और उसका खाना पीना कम होने लगे, एक लिथार्जीनेस उसको आने लगे, तो उसको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि डेंगू एक ठीक होने वाली बीमारी के साथ में जानलेवा बीमारी भी है, जिसके लिए कि समय पर अगर आप भर्ती होते हैं तो समय पर उचित इलाज आपका किया जा सकता है।
जी। जी। और अगर अगर डॉक्टर अगर टाइमली हम डॉक्टर से कंसर्न ना कर पाएँ और ना करें तो क्या कुछ और बीमारियां भी उसके चलते क्रिएट हो जाती हैं?
नहीं, अगर आप टाइम से नहीं करेंगे तो डेंगू के जो कॉम्प्लिकेशन हैं, जैसे कि डेंगू में आगे चल करके बॉडी के अंदर फ्लूइड लीक करने लगता है, जिससे कि पेशेंट का ब्लड प्रेशर फॉल कर जाता है, और जब ये लीकिंग वाली प्रक्रिया शुरू होती है तो ये मल्टी ऑर्गन डैमेज कर देता है।
जी। जी।
तो उस स्थिति में मल्टी ऑर्गन फेल्योर में पेशेंट चला जाता है और जो कि फेटल होता है, यानी कि उससे डेथ होने की संभावना फिर बेहद काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है।
जी। जी।
तो उस स्थिति में पहुंचने से पहले आप समय से जो है डॉक्टर को दिखाएं और उनकी सलाह पर भर्ती के लिए अगर वो कहते हैं तो फिर भर्ती कहूँ।
जी। और डॉक्टर और ये है कि जैसे कई बीमारियों के, जैसे हम और बीमारियों पे बात करते हैं तो हर बीमारी में एक स्टेजेस बनी होती हैं कि first stage, second stage, third stage और फोर्थ फोर्थ स्टेज।
जी।
तो क्या डेंगू में भी ऐसे स्टेजेस वाला हुआ प्रोसेस होता है कोई, कि इसमें भी फर्स्ट और second and third and fourth stages होती हैं? क्योंकि आपने अभी बोला कि अगर टाइमली ना दिखाया गया ना दिखा पाएँ तो जानलेवा भी हो सकता है, तो क्या इसमें भी स्टेजेस वगैरह कुछ ऐसा होता है कि किस स्टेज पे है, कैसे जज करते हैं हम?
नहीं, डेंगू को स्टेज में नहीं डिफाइन करते हैं, लेकिन डेंगू के टाइप होते हैं।
जी।
एक होता है सिंपल डेंगू फीवर जिसमें क्लासिकल सिम्टम्स होते हैं।
जी।
एक दूसरा टाइप होता है जिसमें कि डेंगू हेमरेजिक फीवर होता है, हेमरेजिक फीवर विथ शॉक।
जी।
तो तीसरे टाइप का हो गया हेमरेजिक फीवर विथ शॉक, एक haemorrhagic fever without shock. Shock का मतलब कि ब्लड प्रेशर फॉल करना।
जी।
तो ये जो चीज़ डिफ्रेंसिएशन है या इसमें जो सिम्टम्स हैं ये डॉक्टर ही समय पे डिसाइड कर पाएगा, डॉक्टर ही उसको पहचान पाएगा जब आपको वो एग्जामिन करेगा।
जी। जी।
तो इसलिए किस टाइप का डेंगू आपके अंदर डेवलप हो रहा है, किस टाइप का वो हो रहा है, ये आप जब डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे तभी डॉक्टर्स आपको ये बता पाएंगे।
जी।
तो इसलिए पहचानना, डॉक्टर्स के एडवाइस पे चलना या डॉक्टर्स को दिखाना इसलिए ज़रूरी होता है कि अगर आपके पास डेंगू हेमरेजिक शॉक सिंड्रोम या इस तरह की चीज़ है तो ये बहुत ही सीरियस एक इशू होता है जिसमें कि काफ़ी सारी समस्याएं होती हैं और जिसको कि फिर एक एग्रेसिव तरीके से ट्रीटमेंट किया जाता है।
जी। जी। बाकी डॉक्टर, जैसे आपने अभी बात आप बता रहे हैं जैसे कई टाइप होते हैं, तो इन सभी टाइपों का इलाज सिर्फ एक ही होता है या सबके इलाज अलग-अलग होते हैं?
जी नहीं, जैसे सब जो डेंगू क्लासिकल फीवर है उसमें सिर्फ ये हम चीज़ करते हैं कि पैरासिटामोल देते हैं और पेशेंट का हाइड्रेशन मेंटेन होना चाहिए, यानी कि पेशेंट को हम कहते हैं कि आप ठीक से पानी पियो, शरीर में पानी की कमी ना होने पाए और बुखार आने पर पैरासिटामोल इनिशियली दी जाती है, क्योंकि डेंगू की एग्जैक्ट कोई मेडिसिन नहीं है जो कि डेंगू वायरस पे काम करती हो।
जी। जी।
हम उसके सिम्टम्स को ही ट्रीट करते हैं और डेंगू सिम्टम्स जैसे बुखार आया मरीज को तो फिर हमने पैरासिटामोल दी, बुखार सबसाइड हो गया, जैसे ज़रूरत पड़ी उस हिसाब से हम उसकी पैरासिटामोल की डोज घटाते बढ़ाते हैं।
जी।
फिर डेंगू सेल्फ लिमिटिंग है, कुछ समय बाद सात आठ दिन बाद जो है डेंगू अपने आप सेल्फ ख़त्म होने लगता है। इस बीच में अगर हमारा काम पैरासिटामोल से चल गया तो हम ठीक है पैरासिटामोल से ही उसको कंट्रोल कर लेते हैं। अगर इस बीच में पेशेंट दूसरे किसी टाइप में चला गया कि डेंगू शॉक सिंड्रोम है तो फिर उस स्थिति में डेंगू शॉक सिंड्रोम वाली स्थिति में मरीज को भर्ती होना पड़ता है। उस समय पर ट्रीटमेंट काफ़ी डिफरेंट हो जाता है, काफ़ी चेंज हो जाता है।
जी।
जो सिम्टम्स, जो चीज़ें हमें मिलती हैं उसके अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट होता है कि अगर पेशेंट का ब्लड प्रेशर फॉल कर रहा है तो ब्लड प्रेशर के लिए दवाइयाँ दी जाती हैं। पेशेंट को अगर कहीं ब्लीडिंग हो रही है तो उस हिसाब से किया जाता है। पेशेंट्स के जो एक मेन जो लक्षण में रिपोर्ट्स में आता है वो प्लेटलेट काउंट का घटना होता है। तो प्लेटलेट काउंट जब एक लिमिट से ज़्यादा घट जाते हैं तो ब्लीडिंग की पॉसिबिलिटीज़ हो जाती है, तो फिर उस तरह के मरीजों को प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन किया जाता है।
जी। जी।
अगर पेशेंट किसी मल्टी ऑर्गन फेल्योर में जा रहा है तो अकॉर्डिंगली उसको ट्रीट किया जाता है।
तो डॉक्टर, इन, एक, एक पेशेंट को सही होने में कितना वक्त लग जाता है?
अगर नॉर्मल रूटीन में चलते हैं जैसे कि डेंगू क्लासिकल फीवर जो होता है उसमें सिक्स सेवन डेज में मरीज़ ठीक होने लगते हैं।
जी।
लेकिन अगर उसके अंदर कॉम्प्लिकेशन ये सब शुरू हो जाते हैं, हेमरेजिक शॉक सिंड्रोम और इस तरह की चीज़ें, तो मरीज़ को सात से दस दिन पंद्रह दिन तक का समय लग जाता है उसको रिकवर होने में।
जी। जी। तो डॉक्टर क्या है, मतलब अगर जो लोग डेंगू से रिकवर हो गए हैं, क्या उनको दोबारा से डेंगू हो सकता है?
जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। डेंगू जो है चार तरह के वायरस से होता है, डेंगू वन टू थ्री फोर।
जी।
तो ये पेशेंट को चार तरह के वायरस हैं, तो पेशेंट हर बार अलग वायरस से इन्फेक्टेड हो सकता है। अगर किसी को पहले डेंगू वन से वायरस से हुआ इन्फेक्टेड, तो कुछ समय बाद या दोबारा वो जो है डेंगू सेकेंड से इन्फेक्टेड हो सकता है। तो अगर पेशेंट को अलग अलग वायरस हो रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि डेंगू से एक मरीज चार बार इन्फेक्टेड हो सकता है।
जी। और अगर ये है कि सर जिस जो पेशेंट है, अगर मान लीजिए कोई फीमेल पेशेंट की हम बात करते हैं और वो प्रेग्नेंट है, तो वो उस अगर वो लेडी डेंगू से पीड़ित है तो क्या उस होने वाले बच्चे पे भी असर पड़ता है?
जी बिल्कुल, डेंगू जो है मदर से बच्चे में ट्रांसमिट हो सकता है, विशेष तौर पे जब डिलीवरी के समय पे या फिर बीच में एंड जब बच्चा पेट में है उस समय पे भी ट्रांसमिट हो सकता है।
जी।
और अगर वो ट्रांसमिट होता है तो बच्चे पे उसके जो है दुष्प्रभाव पड़ सकते हैं, जो कि काफ़ी गंभीर भी हो सकते हैं।
तो डॉक्टर अगर हम उनके उन प्रेग्नेंट लेडीज़ के ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो क्या उनके ट्रीटमेंट में क्या कोई डिफरेंस होता है या सेम ट्रीटमेंट जो नॉर्मल पर्सन में चल रहा है उन्हीं में ऐसे ही चलता है?
नहीं, ट्रीटमेंट दोनों स्थिति में सेम ही होता है, लेकिन अगर प्रेग्नेंट लेडी हैं तो निश्चित रूप से जो है महिला रोग चिकित्सक उस समय पे इन्वॉल्व होती हैं, क्योंकि वो बच्चे की और मदर की प्रेगनेंसी से रिलेटेड वेलबींग को चेक करती हैं, उसको फॉलो अप करती हैं। तो बाकी डेंगू का जो ट्रीटमेंट है वो लगभग सेम होता है।
जी। और क्या सर उन बच्चों को भी हो सकता है जो न्यू बॉर्न बेबी हैं, जो माँ के दूध का सेवन कर रहे हैं, क्या उससे भी, क्योंकि अगर मदर डेंगू से पीड़ित है और छोटा बेबी है, न्यू बॉर्न बेबी है जो बिल्कुल डिपेंडेंट है उन पे, मदर पे, तो क्या उन बच्चों में भी ऐसा चीज़ आ सकता है, उनको भी डेंगू हो सकता है?
डेंगू के ब्रेस्ट मिल्क से डेंगू ट्रांसमिट होता है, लेकिन इसके केस बहुत कम देखे गए हैं।
जी।
प्रैक्टिकली तो ये ट्रांसमिट होता है, लेकिन बच्चे में दूध से होने की संभावनाएं जो है बहुत कम होती हैं।
जी। जी।
तो इसके केस बहुत लीस्ट हैं, लेकिन हैं।
जी। मतलब ये है कि उससे भी पॉसिबिलिटीज़ हैं, कुछ परसेंट की ही सही, लेकिन कुछ पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं कि ऐसा हो सकता है न्यू बॉर्न बेबीज़ के साथ में।
जी। जी।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि डेंगू से सुरक्षित कैसे रहा जा सकता है, मतलब किस तरीके से हम अपने को आ, क्या है बचाव के लिए कैसे सुरक्षित रख सकते हैं?
देखिए, डेंगू से बचाव के लिए हमें मच्छर से बचाव करना होगा। तो सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि हमें मच्छर से जो बचाव के उपाय हैं वो सारे अपनाने चाहिए, जिसमें कि अगर बच्चे हैं तो हम उनको फुल स्लीव की शर्ट्स पहन करके घर से बाहर भेजें। मॉस्किटो रिपेलेंट जो भी क्रीम अवेलेबल हैं बाहर निकलने पे उनका इस्तेमाल करें। अगर घर में आपके जो है जाली वाले डोर हैं तो उनको हमेशा बंद रखें, या नॉर्मल दरवाजे भी हैं तो उनको ज़्यादातर समय बंद रखें। और इसके बावजूद भी अगर घर में मच्छर हैं तो फिर रात में मच्छरदानी का प्रयोग करें। और घर में जो मॉस्किटो किलर वाले केमिकल्स आते हैं उनका समय समय पे उपयोग करते रहें। और इसके साथ में घर में मच्छरों को पनपने का कोई जरिया ना बनने दें, जैसे कि मच्छर एक स्थिर पानी में अपने लार्वा देता है तो घर में इस तरह का जो है कोई पानी इकट्ठा न होने दें।
बाकी है कि सर डॉक्टर, ये डेंगू क्या किसी पर्टिकुलर सीजन में ही होता है या बारिश के टाइम पे ही इसके केसेस ज़्यादा पड़ते हैं?
जी, न, डेंगू एक ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर उसके ग्रोथ को अफेक्ट करते हैं। तो जो 25-26 डिग्री से ऊपर का जब टेम्परेचर होता है, ह्यूमिडिटी के साथ में होता है, तो मच्छर तेज़ी से फैलता है और मच्छर ग्रो करता है और उसमें डेंगू के फैलने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं।
जी, बाकी ये है कि हमारे बड़े बुजुर्ग बड़ा घरेलू उपाय एंड घरेलू नुस्खे भी बोलते हैं, डेंगू के लिए बताए जाते हैं। तो क्या कौन-कौन से वो घरेलू उपाय हैं? क्या कुछ ऐसा होता है कि हम घर में रह के कुछ चीज़ों पे मतलब वो वो चीज़ इस्तेमाल करके हम डेंगू से बच सकते हैं?
देखिए, ऐसे तो बहुत आयुर्वेद वगैरह में थोड़ा सा इस चीज़ को मेंशन किया गया है कि पपीता है, पपीते की पत्ती है, ये सेवन करने से प्लेटलेट्स काउंट्स जो है बढ़ते हैं, क्योंकि डेंगू में जो प्लेटलेट काउंट डिक्रीज हो रहे होते हैं वो एक बड़ा खतरा होता है।
जी। जी।
तो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल का पानी है, हाइड्रेशन के लिए बेटर है, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
इसके साथ में लेकिन कभी-कभी लोग इनको काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जल्दबाजी में बहुत ज़्यादा सेवन कर लेते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि मरीज ओपीडी बेसिस पे ही ठीक हो रहा है, सब कुछ है, लेकिन उसने इतना ज़्यादा पपीते की पत्ती का रस पी लिया या वो सीधे खा लिया तो उसको उल्टियाँ होने लगती हैं।
जी। जी।
उस स्थिति में उसकी जो नॉर्मल रूटीन दवाइयाँ हैं वो भी नहीं चल पाती, तो थोड़ा सा इस सब का ध्यान रखना चाहिए। बाकी हाइड्रेशन मेंटेन करना जो है घरेलू उपाय एक सबसे बढ़िया है। रेस्ट करें और हाइड्रेशन अपना मेंटेन रखें।
मीन्स ये है कि जो भी घरेलू नुस्खे भी बताए जाते हैं उनका भी एक लिमिट है। ये नहीं है कि आप अनकंट्रोल उसको खा रहे हैं और उससे मतलब कि ऐसा लग रहा है कि इससे सही होगा तो हम अनकंट्रोल्ड ही खाते जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, हर चीज़ को आपको संभल के ही खाना है, क्योंकि हर चीज़ अगर आप एक्सेस करेंगे तो वो नुकसान कर सकती है।
जी। जी।
एक मात्रा में ही वो सब चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं।
और सर हम अगर हम अगर ट्रीटमेंट की, क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं ट्रीटमेंट में, अगर हम डिफ्रेंशिएट करें बच्चों के ट्रीटमेंट एंड बड़ों का ट्रीटमेंट, उसमें जो ट्रीटमेंट होता है वो क्या सेम प्रोसेस होता है या बच्चे एंड बड़ों के ट्रीटमेंट में थोड़ा सा फ़र्क होता है?
नहीं नहीं, दोनों में ट्रीटमेंट का तरीका सेम है। बुखार के लिए पैरासिटामोल देना और जो भी कॉम्प्लिकेशन आते हैं उनको अकॉर्डिंगली ट्रीट करना, प्लेटलेट कम होने पे प्लेटलेट ट्रांसफ्यूज करना, वो एक ही तरह का है।
जी। सर डेंगू, अच्छा सर इसके लिए क्या कोई आ, कोई इंजेक्शन भी इस्तेमाल किया जाता है डेंगू के लिए?
नहीं, अभी तक कोई ऐसा इंजेक्शन नहीं है जो डेंगू ट्रीटमेंट करने के लिए डेंगू के लिए लगाया जाता हो, लेकिन हाँ, डेंगू से होने वाले कॉम्प्लिकेशन में तमाम तरह के मेडिकेशन होते हैं, वो अकॉर्डिंगली दिए जाते हैं।
जी।
इंजेक्शन के लगने से नहीं, जैसे कई बार होता क्या है कि जैसे मरीज़ को शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और उसका प्लेटलेट कम है, तो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दर्द वगैरह के लिए लोग लगवाते हैं, लगवा लेते हैं।
जी। जी।
कई बार बाहर जा कर के या ऐसे करते हैं कि चलो कई लोगों को पता है कि हम ये इंजेक्शन दर्द के लिए होता है, हम इसको मस्कुलर लगवा लेते हैं। तो जब प्लेटलेट उसके कम होते हैं तो उस स्थिति में इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन जो है डेंजरस हो सकता है, क्योंकि जब वो इंजेक्शन लगेगा तो वहाँ इंजेक्शन साइड पे ब्लीडिंग होने की संभावना रहेगी, वहाँ पे सूजन आ जाएगी, हेमेटोमा बन जाएगा, जो कि एक प्रॉब्लम कर सकता है।
जी। बा
तो इसलिए इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन या अपनी तरफ से मेडिकेशन बिना डॉक्टर की सलाह के उस समय नहीं करना चाहिए डेंगू में।
जी। बाकी सर जैसे कई मेडिसिन हैं, होम्योपैथिक है, एलोपैथिक है, आयुर्वेदा है, इनमें से अगर हम अगर चाहें तो कौन सा बेहतर विकल्प है, कौन सा बेहतर रहता है, सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट रहता है लोगों के लिए, अगर हम तीनों में से अगर बताना।
निश्चित रूप से एलोपैथिक एक साइंस बेस्ड मेडिसिन है और एविडेंस बेस्ड मेडिसिन है, तो एलोपैथी पर ही जाना चाहिए।
जी।
दूसरी पद्धति के लिए क्योंकि आ, मेरी उसमें कोई बहुत स्पेशलिटी नहीं है तो मैं बहुत ज़्यादा उस पर कुछ कमेंट नहीं कर पाऊँगा, लेकिन हाँ, एलोपैथी से बहुत से मरीजों की जान बचती है, बहुत से मरीज ठीक होते हैं डेंगू के, तो बेस्ट मेडिसिन उस तरीका है वो।
जी। जी। सर डेंगू पेशेंट को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं, किन चीज़ों से परहेज़ करें और किन चीज़ों का सेवन करें ज़्यादा?
देखिए, डेंगू में जैसे कि दूसरे ऑर्गन अफेक्टेड होते हैं, इस तरह से एब्डोमेन और इंटेस्टाइन भी अफेक्टेड होती हैं, तो आपको खाना हल्का ही रखना चाहिए जो कि आप आसानी से पचा सकें।
जी।
बहुत ऑयली फूड या स्पाइसी फूड ये सब चीज़ें नहीं लेना चाहिए, तो हल्का खाना रखें, खिचड़ी, दलिया, अगर दाल चावल आप इस तरह की जो चीज़ें खा रहे हैं, ये हल्का खाना खाएं जो कि आप आसानी से पचा सकें।
जी। जी। बाकी सर एक दूध के लिए भी कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, कुछ प्रिकॉशंस होते हैं दूध जो लोग लेते हैं, उसमें भी बोला जाता है कि ये वाला दूध नहीं पीना चाहिए और ये वाला दूध पीना चाहिए, तो उसमें क्या फ़र्क होता है?
नहीं, उसमें इस तरह का कोई फ़र्क नहीं है कि उस चीज़ को कोई जो है डिफ्रेंशिएट करें, लेकिन जैसे लोगों में एक प्रचलन है कि बकरी का दूध जो है से प्लेटलेट बढ़ जाते हैं, पर क्योंकि एलोपैथी में इसका कोई बहुत एविडेंस नहीं है, इसलिए इस पर तो कुछ कहना मुश्किल होगा।
जी। क्योंकि कहा जाता है भैंस का दूध बहुत ज़्यादा हैवी होता है, उसको शायद पतला करके दिया जाता है, ऐसा कुछ चीज़ें सुनने के लिए आती हैं।
उसके उसके पीछे जो एक वजह है कि आप ऐसा ही जो है सामान लें या खाने के लिए लें जो कि आप आसानी से पचा सकें। भैंस के दूध में फैट ज़्यादा होता है तो पचाने में आपको दिक्कत हो सकती है अगर आपके पेट ठीक नहीं है तो आप पतला दूध लें या डाइल्यूट करके लें, लेकिन आप जो अगर आप दूध रेगुलर लेते रहे हैं पहले से तो लें, बीच में अचानक से आप दूध नहीं शुरू करें।
जी। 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 बाकी सर फ्रूट्स के लिए भी बोला जाता है कि कौन-कौन से फ्रूट्स उस टाइम पे हमें ज़्यादा लेने चाहिए।
फ्रूट्स में कीवी है, लेकिन कीवी भी लें तो अच्छे तरह से पका होना चाहिए। कई बार लोग कीवी कच्ची मात्रा में ले लेते हैं तो वो उल्टा पेट में पचाने में उसमें दिक्कत होती है, उल्टियाँ वगैरह उससे भी बढ़ जाती हैं।
जी।
तो इस तरह से करके जो आप कीवी ले सकते हैं।
और सर प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए क्या हम सिर्फ मेडिसिन्स ही यूज़ कर सकते हैं या कुछ खान पान में भी हम ऐसा कुछ बढ़ा सकते हैं जिसकी वजह से प्लेटलेट्स बढ़ जाए जो गिर गई हैं?
खान पान में जो फ्रूट्स में जैसे पपीता आप ले सकते हैं, अगर आप पपीता को लें पका हुआ, अच्छे से पका हुआ पपीता ले सकते हैं, नारियल पानी ले सकते हैं, और जो विटामिन रिच वाले सोर्सेज हैं वो इस तरह के फ्रूट, फोलिक एसिड वगैरह जिसमें रिच हो, लीफी वेजिटेबल्स हैं वो आप ले सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये सब चीज़ें ले सकते हैं जो कि इसके लिए हेल्पफुल होंगी।
जी। और डॉक्टर ये है कि डेंगू किनको ज़्यादा अफेक्ट करता है? क्या मतलब जो किसी लंबी बीमारी से ग्रसित है उनको जल्दी डेंगू अफेक्ट करता है या बेबीज़ को अफेक्ट करता है या बड़े लोगों को, मतलब किसको ज़्यादा और जल्दी अफेक्ट करता है?
देखिए, डेंगू जनरली जो यंग एज के लोग हैं उनमें इसकी संभावना थोड़ी ज़्यादा रहती है। उसके पीछे रीज़न ये है कि एक तो वो लोग एक्टिव होते हैं, बाहर होते हैं, तो उनमें मॉस्किटो बाइट की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है।
जी। जी।
बच्चों में कंपैरेटिवली कम होता है बड़ों के कंपैरिजन में।
और अगर हम एक परसेंटेज की बात करते हैं कि कितने लोगों का परसेंटेज मतलब ठीक होने के चांसेस कितने रहते हैं, और जो भी हम लोगों ने बोला मरने वालों की भी संख्या होती है उनके प्रतिशत और की बात करें तो वो अमूमन कितना रहता है?
देखिए, वो परसेंटेज बहुत कम है। एक औसतन के लगभग 400 मिलियंस लोगों को वर्ल्ड में डेंगू होता है, जिसमें डेथ लगभग फोर्टी थाउजेंड लोगों की उनमें से डेथ होती है।
जी। जी।
तो ये रेशियो बहुत कम है, अगर आप समय पे उसको ट्रीट कर रहे हैं तो ये काफ़ी कम है।
जी। तो ठीक होने वालों का परसेंटेज ऑलमोस्ट ठीक है कि मतलब ज़्यादा खतरा मतलब ऐसा नहीं है अगर समय रहते हम लोग दिखा लें तो।
हाँ, काफ़ी ज़्यादा है। जी जी
सर, जैसे हर बीमारी के लिए एक टीका होता है, क्या डेंगू से बचाव के लिए भी क्या कोई पर्टिकुलर कोई टीका आता है?
जी।
जैसे अभी कोरोना के लिए एक टीका निकाला गया है कि अगर आप वो लगा लेते हैं, दो टीके जो दो डोज आए हैं, और भी कई ऐसी बीमारियों के टीके लगते हैं, तो क्या डेंगू के लिए भी कोई पर्टिकुलर ऐसा कोई टीका आता है जो हम प्रायर लगा लें और हम सेफ हो जाएं?
जी हाँ, डेंगू के लिए टीका बाहर के देशों में अवेलेबल है, इंडिया में अभी अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो एक ट्रायल फेज में चल रहा है और उस टीके के बहुत सारे लिमिटेशन होते हैं, तो इस वजह से जो है वो टीका अभी बहुत व्यापक तौर पे इस्तेमाल नहीं किया जा रहा।
जी। जी।
अभी हम उसको कह सकते हैं कि वो ट्रायल फेज में ही है। हालांकि डेंगू बहुत पुरानी बीमारी है और लगभग हाफ ऑफ वर्ल्ड में फैला हुआ भी है, लेकिन अभी टीका बहुत यूज़ में नहीं है क्योंकि उसमें बहुत सारे इफ़ एंड बट आ जाते हैं।
जी। जी।
पर यूएसए वगैरह में यूज़ होता है इसका टीका जो है, लेकिन इंडिया में अभी ये सब ट्रायल फेज पे है, अभी बहुत प्रैक्टिकल यूज़ में नहीं आया है।
और सर, डेंगू की सबसे गंभीर अवस्था कौन सी होती है, सबसे कॉम्प्लिकेटेड?
डेंगू की सबसे गंभीर अवस्था ये होती है कि मरीज का ब्लड प्रेशर फॉल कर जाना और सीवियर ब्लीडिंग हो जाना।
जी।
तो अगर किसी को सीवियर ब्लीडिंग, फिर वो ब्लीडिंग उसकी इंटेस्टाइन के अंदर हो सकती है, ब्लड प्रेशर उस समय पे बहुत तेज़ी से फॉल कर जाता है और उस स्थिति में मरीज की मृत्यु हो जाती है।
जी।
और दूसरा ये कि उसका ब्लड प्रेशर फॉल कर जाता है, जो अंदर से प्लाज्मा लीक होता है जो कि हर ऑर्गन को इन्फेक्टेड कर देता है, जिसमें कि ब्रेन भी है, लंग्स भी है, किडनी भी है, लिवर भी है, ये सारे इन्फेक्टेड हो जाते हैं।
जी।
तो जब पेशेंट मल्टी ऑर्गन फेलियर में चला जाता है तो भी उसके जान का खतरा जो है काफ़ी बढ़ जाता है।
जी। बाकी डॉक्टर ये है कि जो जो लोग डेंगू से रिकवर कर जाते हैं, उसके बाद रिकवर के बाद भी क्या हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए? वो कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जो डेंगू से रिकवर होने के बाद हमें विशेष ध्यान रखनी पड़ती हैं?
डेंगू से रिकवर होने के बाद में हमें ध्यान ये रखना होता है कि हम कुछ दिन तक, जब तक हमारी बॉडी एक पता नहीं चल रहा है कि हम बहुत एक्सर्शन न करें, हम रेस्ट उसी हिसाब से करते रहें, हम हाइड्रेशन पूरा प्रॉपर मील लें, पानी की कमी ना होने दें शरीर में, और किसी भी तरह का स्ट्रेस और वो न लें, तो ये प्रिकॉशन हमें एक डेंगू के ठीक होने के बाद घर में आके करने होते हैं और फॉलोअप में जो भी समय, जिस समय आपको बुलाया गया अस्पताल में, तो दोबारा आकर के एक बार ज़रूर चेकअप कराएं।
एक आखिर सवाल सर, कई लोग ऐसा करते हैं कि जो जैसे सिम्टम्स आपने जैसे हमें बता दिए हैं, तो कुछ लोग खुद से ही प्लेटलेट्स, क्योंकि पता होता है कि ये खाने से प्लेटलेट्स बढ़ जाएगी, ये होगा, तो लोग घर में ही अपना ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं, लोगों की बताई मेडिसिन लेने लगते हैं।
जी।
तो क्या वो सही है कि क्या खुद से हम मेडिसिन ले सकते हैं या डॉक्टर की परमिशन पर ही हम मेडिसिन लें?
नहीं, देखिए, सेल्फ मेडिकेशन तो जब इस तरह की चीज़ें हों तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उस समय पे जैसे बताया कि डेंगू के जो प्रकार होते हैं, आप साधारण मरीज उनको पहचान नहीं सकता। दूसरी चीज़ ये है कि आप एक बार समय पे चेकअप करेंगे तो आपको पता चलता रहेगा। यहाँ पर लोग पैरासिटामोल काफ़ी इस्तेमाल कर लेते हैं, तो आप पैरासिटामोल ले सकते हैं, लेकिन एक दो दिन के लिए आपने देखा अगर आपको नहीं आराम मिल रहा है तो फिर वो डेंगू बुखार हो सकता है। और अगर एक बार आपको डेंगू डायग्नोस हो गया या आपने सेल्फ डायग्नोस कर लिया, आपको पता है कि मैं मुझे एन एस वन एंटीजन कराना है, मुझे प्लेटलेट काउंट कराना है, और ये सब के बाद में आप इस्टेब्लिश हो गए कि आप डेंगू के मरीज़ हैं, तो फिर सेल्फ मेडिकेशन आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आपको ज़रूर डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए और डॉक्टर की बताई हुई दवाइयों के हिसाब से ही आपको चलना चाहिए।
आखिर में चाहेंगे कि सर आप हमारे prime tv के व्यूअर्स को एक मैसेज।
डेंगू जो है एक बहुत कॉमन बीमारी है जो कि पूरी दुनिया में के आधे देशों में फैली हुई है। तो डेंगू से घबराने की और डरने की ज़रूरत नहीं है। उसको आप समय पर डॉक्टर को दिखाएं, वो बिल्कुल ठीक हो सकती है। घबराने से किसी चीज़ का कोई निष्कर्ष हल निकलता नहीं है। आप समय पर डॉक्टर्स को दिखाएं और अपने घर में मॉस्किटो को न पनपने दें, जो सब जो कि सबसे ज़रूरी है, क्योंकि डेंगू आता मॉस्किटो से ही है। तो घर में कहीं कूलर में या जो आपके गमले हैं वहाँ पे कहीं पानी इकट्ठा न होने दें। पानी इकट्ठा है तो उसको सात दिन के अंदर रिप्लेस कर दें, साफ़ करते रहें। ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप ये सब प्रिकॉशन रखेंगे तो आपके साथ साथ आपकी पूरी कम्युनिटी में डेंगू नहीं स्प्रेड करेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके health mantra शो में समय देने के लिए।
धन्यवाद। Thank you.
आज के prime tv के शो Health mantra में हमने डेंगू से संबंधित बातें करी, जिसके लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद थे doctor S P Maurya SKD hospital से, जिन्होंने हमें बहुत ही अच्छी जानकारी दी है कि किस तरीके से हम डेंगू का समय रहते पता लगा सकते हैं और उनका इलाज कर सकते हैं। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए डॉक्टर के साथ में, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक आप देखते रहिए prime tv. नमस्कार।